अगर मेडिसिन्स और हेल्थ से रिलेटेड आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को knowledge 4 care. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Zincolife syrup के बारे में। अब इस सिरप के फ़ायदे क्या हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है, क्या इसकी प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए प्राइस से शुरुआत करें तो सिक्सटी वन रुपीज़ सिक्सटी पैसे में ये आपको पचास एम एल मिलता है। तो देखिए प्राइस समय के अनुसार बढ़ती रहती है, तो जो आज की प्राइस है वो इधर मैंने आपको बताया है। अब ये जो है mankind pharma वालों का है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है, आपने नाम सुना होगा। अब इस Zincolife syrup को कहाँ से ख़रीदना है, तो देखिए इसको आप एलोपैथी मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हो, या फिर आप चाहें तो गूगल पर इसको ऑनलाइन भी सर्च कर सकते हो, मतलब ऑनलाइन भी मंगा सकते हो इसको। अब बात करें कंपोजिशन के बारे में, इसमें क्या-क्या है, तो देखिए इसमें है zinc, नाम से ही समझ में आ रहा है जिंको लाइफ, मतलब इसमें zinc एसीटेट है जो कि ट्वेंटी एम जी में रहेगा, बस केवल एक यही है, इसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं है। मतलब ये एक zinc का सिरप है, ऐसा भी आप बोल सकते हो। अब बात करें फ़ायदे के बारे में, तो देखिए ये जो सिरप है मेनली बनाया गया है बच्चों के लिए। अब इधर फ़ायदे क्या हैं इसके, immunity सिस्टम बढ़ाता है ये। अब आपको पता है कि zinc के कितने सारे फ़ायदे हैं, तो immunity सिस्टम बूस्ट करने के लिए काफ़ी अच्छा है। इसके अलावा जो calcium का एब्जॉर्प्शन है उसमें भी ये हेल्प करता है, मदद करता है एब्जॉर्ब होने के लिए। इसके अलावा अगर बच्चे को दस्त वगैरह लग रहे हैं, उल्टी हो रही है, उसमें दे सकते हैं, या फिर कोई चोट लग गई है, कोई घाव है, तो उसको भी ये सिरप जल्दी ठीक करने में मदद करता है। इसके अलावा कोई रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है उसको भी ठीक करता है, जैसे कि सर्दी खांसी जुकाम है तो उसमें भी काफ़ी मदद करता है, आपकी सर्दी खांसी जुकाम जल्दी ठीक होगी। और देखिए ये हार्ट के लिए अच्छा है, अगर टीबी है टीबी के लिए अच्छा है, शुगर लेवल को मेंटेन करता है। तो zinc के जितने भी फ़ायदे हैं वो सभी मिलेंगे। और देखिए बच्चों के लिए तो काफ़ी अच्छा है, बच्चों का जो immunity सिस्टम है ना काफ़ी कमज़ोर रहता है, तो उनका स्ट्रॉन्ग करने के लिए काफ़ी अच्छा है। और बच्चों में देखा गया है कि दस्त भी जल्दी जल्दी उनको लगते हैं, तो उसमें zinc की काफ़ी रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है। तो ये इसके कुछ मेन फ़ायदे थे जिनके बारे में मैंने बता दिया है। अब बात करते हैं डोज के बारे में। तो देखिए अगर बच्चा छः महीने से छोटा है, मतलब जीरो टू सिक्स मंथ, आप इसको ढाई एम एल दे सकते हैं एक दिन में केवल एक ही बार। अब बच्चा अगर छः महीने से बड़ा है तो उसको फाइव एम एल दे सकते हैं, और ये भी आपको दिन में एक ही बार देना है। अब इसको देखिए कुछ भी खाने के पहले कभी भी दे सकते हो, बस आधे घंटे का डिफरेंस होना चाहिए। अब जो ज़्यादा छोटा बच्चा होता है वो तो दूध पीता है, तो आधे घंटे का डिफरेंस रखेंगे या बीस मिनट का डिफरेंस रखेंगे तो बेटर रहेगा, अच्छा रहेगा। अब इसको कब तक देना है, तो देखिए केवल इसको चौदह दिन ही दीजिए, चौदह दिन में आपको अच्छा फ़ायदा मिल जाएगा। लेकिन बच्चे में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम है ना तो उस कंडीशन में इसको ज़्यादा दिन तक भी चलाना पड़ता है, लेकिन वो फिर डॉक्टर की सलाह से, डॉक्टर देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम है, क्या समस्या है, तो उसके अकॉर्डिंग फिर इसके डोज डिसाइड होंगे, क्योंकि डोज हमेशा डिसाइड होते हैं बीमारी प्रॉब्लम के अनुसार। तो नॉर्मली इसको चौदह दिन तक लेना होता है। अब भाई साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो इसका साइड इफेक्ट कुछ भी नहीं है।
लेकिन जो है फिर भी कुछ लगता है इशू इसको लेने के बाद बच्चे में, तो इसको लेना बंद कर सकते हैं और फिर डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। अब डॉक्टर कौन, बच्चे वाले जो डॉक्टर होते हैं, पीडिया वाले, उनको दिखाना है आपको, है ना। अब जो है इसके साथ कोई दूसरी मेडिसिन आपकी चल रही है तो वो ले सकते हैं, नहीं तो बिल्कुल दे सकते हो, लेकिन याद रखिए उसमें zinc नहीं होना चाहिए। अब इसके अलावा आप कुछ भी दे रहे हैं, calcium दे रहे हैं या कोई एंटीबायोटिक चल रही है, लेकिन zinc अगर होगा ना तो ये भी zinc की मेडिसिन है, तो क्या ओवरडोज नहीं होना चाहिए। ओवरडोज के चक्कर में फिर कुछ साइड इफेक्ट आपको देखने को मिल सकता है। अब फ़ायदा कब तक देखने को मिलेगा, तो देखिए ये तो डिपेंड करेगा बच्चे की प्रॉब्लम पर, बीमारी पर क्या दिक्कत है। कुछ ही दिनों में ही फ़ायदा आपको इसका नज़र आ जाएगा zinc का। अब इधर मैं कुछ एडवाइस भी देना चाहूँगा, जो थोड़े बड़े बच्चे होते हैं ना, उनका थोड़ा सा डाइट का ख्याल रखें, उनको एक हेल्दी डाइट दें। ये जंक फूड, फास्ट फूड, ज़्यादा मीठा, इनसे दूर रखें तो अच्छा रहेगा। ये सब हेल्थ के लिए बेकार होता है। फ्रूट्स दे सकते हैं, जूस पिला सकते हैं, तो थोड़ा सा डाइट का ख्याल रखें। बाकी अधिक जानकारी के लिए जो है आप डॉक्टर से सलाह करें। तो इधर मेरा वीडियो ख़त्म होता है, और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 care.